शिमला में आज लोकसेवा आयोग के अध्यक्ष वा सदस्य ने विदिवद रूप से राजभवन में अपनी शपत ली राजजपाल बंडारू दात्रे ने उन्हें पद्वगोपने तकी शपत गिलाई आपको बता दें कि लोकसेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में अजेकुमार वा सदस्य के रूप में जैपरकाश कार्टा ने सदस्य ताग रहन की है इस अफसर पर अध्यक्ष अजेकुमार ने कहा कि ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और उसे बे पूरी निश्टा और इमानदारी के साथ निभाएंगे उन्होंने कहा कि आयोग अच्छे से अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है उनकी परात्मिक्ता परिक्षब में पार्दर्शिता को बनाए रखने के साथ साथ अगर कहीं कोई कमी पाई जाती है तो उसे दूर करना होगा तो मैं यह कहना हूँगा कि यह जो पाचर पुदेश लोग सबा आयोग का अधाक्ष का पस सरकार ने मुझे उसके लिए चुना है और अभी इस समय में यही कह सकता हूँ कि पूरी करतब्य निष्ठा और इमांदारी से अपना काम करूँगा और हमारा हमाचर प्रदेश का यह जो आयोग है यह अपनी कि ओबेक्टिवीटी एफ्यर सेलेक्शन के लिए पहले से बहुत अच्छा कार्य हुआ है और बहुत मशूर है इसमें और जो भी पार दर्श्ता और लाने का स्कोप होगा इसको और बढ़ाएंगे पहले से बहुत अच्छा काम कर रहा है और ऐसा कुछ नहीं है कि जल्दी लुकतिया हो सरकार की एफिशन्सी बड़े क्योंकि जितना टाइम पर ज्यादा खाली रहेगा तो प्रभावित होती है और जो अभियरती होते हैं जो तो अब्जेक्टिविटी लाने में संबब होंगे जुरूर करेंगे जो सदिस्क्राइब करेंगे तो अरली तो अंसर देखोंगा क्या वर्क लोड है और नेचरली वह तो सरकार खुद भी जहांजा रिखती हैं भरने की परक्रिया तो सरकार शुरू करती है और हां अगर उसके क इस मौके पर उपस्तित हिमाचल के मुख्यमंत्री जैराम ठाको ने कहा कि हिमाचल प्रदेश लोग सेवा आयोग का पूरा देश में नाम है आयोग पारदर्शिता के साथ काम करता है और आगे भी करता रहेगा उन्होंने नए अध्यक्षवा सदर्से के बनने के बाद काम और तेजी लाने की बाद भी कही से जिस परकार से मंदिर में आने का इन दोनों में काफी बड़ी संख्या में लोग का हो रहा था तो उसमें एस अपी लागू होने के बाद जो है थोड़ी रिस्रिक्शन उसके कारण थोड़ी कटना आई तो होगी जेकिन एक वियोस्ता है उस वियोस्ता के अनुरूप जो पारदेश्ता के साथ यहां पहले से काम होता रहा है आगे भी होता रहेगा अब सिर्फ इतना है कि नए मेंबर और नए मेंबर के साथ चेर्मेंट की एक जिम्यवारी यहांबर इन लोग को दी गई है और वो लोग आगे इस प्रक्रिया को जो आज से पहले चल रही थी आज से लोग की जो चैन की जो प्रक्रिया होती है उसको आगे जो हो पारदेश्ते के साथ यह तरह से चल रही तो उस तरह से काम करते रहे हैं